टीवी का सबसे विवादित शो बिग बॉस कल से शुरू होने वाला है। किसी ना किसी बात को लेकर लड़ाई कर ली। जिसके बाद सल्मान को तो कुछ भी नहीं हुआ लेकिन ये सरेप्स इंडस्ट्री से गायप हो गए। चलिए आपको बताते हैं इन कंटेस्टन्स के बारे में। इस लिस्ट में पहला नाम है अरहान खान। अरहान खान ने बिग बॉस 13 में एंट्री ली थी। अरहान रश्मी देसाई की बॉइफ्रेंट थे। खुद सल्मान खान ने अरहान खान का सच सब को बताया था। दरसल अरहान खान ने रश्मी दिलसाईस अपनी शादी के साथ साथ बच्ची की बाद भी छिपा कर रखी थी शो से बाहर होने के बाद अरहान कहा है इस बारे में किसी को नहीं पता प्रियंका जगा प्रियंका जग्गा को सल्मान खान के साथ पंगा लेना काफी भारी पड़ा था प्रियंका बिग बॉस के दसवे सीजन में नजर आई थी खुद सल्मान खान ने प्रियंका जग्गा को घर से बाहर निकाला था उस वक्त सल्मान ने कहा था कि अगर प्रियंका किसी टीवी के शो में नजर आई तो वो कलर्स के साथ सारे कॉंट्रेक्ट तोड़ देंगे इसके बाद प्रियंका को कोई प्रोजेक्ट नहीं मिला सिध्धार्थ भारदुआज बिग बॉस सीजन पांच में सिध्धार्थ भारदुआज नजर आये थे सिध्धार्थ की भी सल्मान खान के साथ तू तू मै मै हो गई थी शिसके बाद सिध्धार्थ इंडस्ट्री से गायब हो गई जुबैर खान बिग बास 11 सीजन में आये जुबैर खान को सल्मान ने शो की शुरुआत में ही घर से बाहर निकाल दिया था जुबैर खान ने तो सल्मान के खिलाफ शिकायग भी दर्ज करवाई थी लेकिन एक्टर पर इसका कोई असर नहीं पड़ा स्वामी ओम स्वामी ओम ने तो बिग बास के घर काफी बवाल मचाय था शायद ही कोई हो जो स्वामी ओम को न जानता हो उनकी हरकतों से परिशान होकर ही उन्हें घर से बाहर निकाला गया था वो इंडस्ट्री में काम करना चाहते थे लेकिन सल्मान से पंगा लेने के बाद उन्हें कोई भी काम नहीं मिला पिछले साल असीम रियाज घर में शामिल हुए थे घर के अंदर हुई असीम की लड़ाईयों के बारे में तो सब जानते ही है असीम की गर्फरेंड का सथ सामने आने के बाद सल्मान खान ने उनकी क्लास भी लगाई थी बिग बॉस की घर से बाहर आने के बाद असीम को कुछ खास काम नहीं मिला आकाश दीप सहगल बिग बॉस के घर में आकाश दीप सहगल ने सलमान खान के साथ बत्तमीजी की थी जिसकी वजह से सलमान के साथ उनकी काफी बहस हुई थी आकाश ने शो के होस्ट सलमान खान पर पीटने का आरोप लगाय था बिग बॉस में आने से पहले आकाश क्योंकि सास भी कभी बहुती में काम करते थे लेकिन सल्मान खान से पंगा लेने के बाद वो काफी वक्त तक स्क्रीन पर नहीं दिखे तो ये थे वो स्टार्स जिनकी सल्मान के साथ खुब बहस हुई